तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, ये जो इंडियन आर्मी में ग्रुप सी की नई भर्ती आ रही है, इसका जो ऑफिशियल Notification है ये भी 2022 में आउट हो चुका है। साथ ही में इसमें आप देख सकते हैं जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है Application Form को फिल करने के लिए, वो मांगी गई है मैट्रिकुलेशन पास, यानी कि आपके पास कम से कम 10वीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए अगर आप इस भर्ती में अपना Application Form फिल करना चाहते हैं तो। जय हिंद दोस्तों, स्वागत आपका हमारे YouTube चैनल न्यू सरकारी जॉब्स में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे ये जो इंडियन आर्मी की ओर से नई भर्ती आ रही है इसकी वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में। इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में अगर हम बात करें तो आपके पास कम से कम 10वीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए। तो अगर आपके पास 10वीं पास की मार्कशीट है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। ये जो भर्ती आ रही है जो इंडियन आर्मी में ग्रुप सी की बड़ी भर्ती आ रही है, ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल कैंडिडेट्स भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे, चाहे आप भारत के किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं, आप इस पर अपना Application Form फिल कर सकते हैं। इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में हम इस वीडियो में बात करेंगे, लेकिन ये बताने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल न्यू सरकारी जॉब्स को, जॉब्स के लेटेस्ट लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ये जो इंडियन आर्मी में नई भर्ती आ रही है इसकी वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में। किस भर्ती में आपको कौन कौन सी पोस्टर्स एंड उस पोस्टर्स के लिए आपको कितनी वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी इस भर्ती में। तो सबसे पहले एलडीसी की पोस्ट है जिसमें आपको टोटल 12 वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। इसके बाद स्टोर कीपर ग्रेड 3 की पोस्ट है जिसमें आपको टोटल 20 वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। इसके बाद सिविलियन ट्रेड इंस्ट्रक्टर की पोस्ट है जिसमें आपको टोटल 14 वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। इसके बाद अगर हम बात करें तो कुक की आपको 8 पोस्टर्स देखने के लिए मिलेगी। लश्कर की टोटल 20 वैकेंसी है। इसके बाद एमटीएस मैसेंजर की 22 वैकेंसी है। गार्डनर की टोटल 12 वैकेंसी है। इसके बाद वॉचमैन की 18 वैकेंसी है। सफाई वाला की आपको 4 वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। वाशरमैन की आपको टोटल 10 वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। इसके बाद अगर हम बात करें जो आपको टोटल वैकेंसी इस भर्ती में देखने के लिए मिलेगी वो मिलेगी टोटल 72 वैकेंसी। तो ये बात होगी इस भर्ती में वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं मंथली सैलरी के बारे में कि अगर आपका इस भर्ती में सिलेक्शन हो जाता है तो जो मंथली सैलरी आपको दी जाएगी इस जॉब में वो कितनी दी जाएगी। तो जो मंथली सैलरी आपको मिलेगी इस जॉब में वो मिलेगी 19,900 से लेकर 63,400 तक आपको मंथली सैलरी दी जाएगी इस जॉब में, अगर आपका इस भर्ती में सिलेक्शन हो जाता है तो। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में कि मिनिमम और मैक्सिमम एज कितनी होनी चाहिए अगर आप इस भर्ती में अपना Application Form फिल करना चाहते हैं तो। मिनिमम एज की अगर हम बात करें तो वो होनी चाहिए आपकी 18 साल और जो मैक्सिमम एज होनी चाहिए वो होनी चाहिए 25 साल, यानी कि आपकी जो एज है वो 18 से 25 साल के बीच बीच में होनी चाहिए अगर आप इस भर्ती में अपना Application Form फिल करना चाहते हैं तो। वहीं पे कुछ कैंडिडेट्स के लिए जहां पर रिलैक्सेशन भी दी गई है, जैसा कि जो कैंडिडेट एससी या एसटी से बिलोंग करते हैं वो 30 साल तक इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। वही जो कैंडिडेट ओबीसी से बिलोंग करते हैं वो 27 साल तक इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। तो ये बात होगी एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में। इसके बाद अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं जॉब्स के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में कि किस पोस्टर्स के लिए आपको कितनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए होगी। तो अगर आप हम एलडीसी की पोस्टर्स के बारे में बात करें तो आपके पास कम से कम ट्वेल्थ पास की मार्कशीट एंड टाइपिंग स्पीड आपके पास होनी चाहिए। इसके बाद अगर हम बात करें स्टोर कीपर के बारे में तो आपके पास आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए इस ट्रेड में। इसके बाद सिविलियन ट्रेड इंस्ट्रक्टर के बारे में अगर हम बात करें तो आपके पास टेंथ पास की मार्कशीट होनी चाहिए। कुक की पोस्टर्स की अगर हम बात करें तो इसमें आपको टेंथ पास की मार्कशीट होनी चाहिए, साथ ही में आपके पास कुकिंग का नॉलेज भी होना चाहिए। लश्कर की पोस्टर्स के बारे में अगर हम बात करें तो आपके पास कम से कम दसवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए। इन सभी पोस्टर्स के बाद अगर हम बात करें तो अगर एम टी एस की किसी भी पोस्टर्स के लिए जैसा कि मैसेंजर, गार्डनर, वॉचमैन एंड सफाई वाला या वॉशरमैन किसी भी पोस्टर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास कम से कम दसवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए। इसके बाद अगर आप बार्बर की ट्रेड में अप्लाई करना चाहते हैं, इसमें अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास कम से कम दसवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए एंड नॉलेज होना चाहिए इस ट्रेड में। तो ये बात होगी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में कि आपको कौन कौन से एजुकेशन सर्टिफिकेट चाहिए होंगे किस किस पोस्टर्स के लिए। तो और फ्रेंड्स, अगर आपने जो हमारा टेलीग्राम चैनल है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने का फायदा आपको ये होगा कि जो भी जॉब की न्यू Notification आएगी उसकी लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले इसी चैनल पे मिल जाती है। सो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद हम बात कर लेते हैं जो, जो इंडियन आर्मी में ग्रुप सी की नई भर्ती आ रही है इसके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, किस भर्ती में जो सिलेक्शन किया जाएगा वो कैसे किया जाएगा एंड किस बेसिस पे किया जाएगा। तो सबसे पहले तो आपका इसमें रिटन एग्जाम होगा और अगर आप रिटन एग्जाम को क्वालिफाई कर लेते हैं देन आपका स्किल टेस्ट, ट्रेड टेस्ट या typing test as per the posts की आप कौन सी पोस्ट्स में अप्लाई करते हैं उस हिसाब से आपका टेस्ट किया जाएगा। इसके बाद आपका डिटेल में मेडिकल एग्जाम किया जाएगा और अगर आप इन सभी टेस्ट को क्वालिफाई कर लेते हैं देन लास्ट में आपकी एक फाइनल मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी और अगर आपका फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है देन लास्ट में आपके डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन की जाएगी आपकी ज्वाइनिंग के लिए। तो इस तरह से इस भर्ती में कुछ सिलेक्शन किया जाएगा। इसके बाद हम बात कर लेते हैं इसके जो Application Form है वो लगना कब से स्टार्ट होंगे और लास्ट डेट कब है Application Form को फिल करने के लिए। तो जो स्टार्टिंग डेट है वो जल्दी स्टार्ट हो जाएंगे। इसके जो Application Form है जब भी इसके Application Form लगना स्टार्ट होंगे तो उसकी लेटेस्ट अपडेट आपको हमारे चैनल के थ्रू मिल जाएगी। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि अगर आप एलिजिबल हैं और अप्लाई करना चाहते हैं इस भर्ती में देन आपके पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट होना सबसे जरूरी है। तो सबसे पहले तो आपके पास अपना date of birth proof certificate होना चाहिए। इसके बाद एजुकेशन सर्टिफिकेट में आपके पास कम से कम दसवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए।
इसके अलावा अगर आपके पास कोई अदर क्वालिफिकेशन या एक्सपीरियंस है, अब वो भी अप्लाई कर सकते हैं Application Form के साथ। इन सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ आपके पास अपना आधार कार्ड या फिर पैन कार्ड होना चाहिए एज आइडेंटिटी प्रूफ। और अगर आप एस सी एस टी या ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आपके पास अपना कास्ट सर्टिफिकेट भी होना चाहिए एंड चार पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ भी आपके पास होने चाहिए लाइट कलर बैकग्राउंड में। तो अगर आपके पास ये सभी डॉक्यूमेंट्स हैं तो आप सक्सेसफुली अप्लाई कर सकते हैं इस भर्ती के लिए। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि अगर आप इस भर्ती में अपना Application Form फिल करना चाहते हैं तो एप्लीकेशन फीस आपको कितनी पे करनी होगी। तो चाहे आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपकी यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फीस नहीं लगेगी Application Form को फिल करने के लिए। और जो अप्लाई मोड रहेगा वो रहेगा ऑफलाइन, आपके ऑफलाइन Application Form फिल किए जाएंगे, आप अपना ऑफलाइन Application Form फिल कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें कि अगर आप इस भर्ती के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं, जैसा कि इस भर्ती का ऑफिशियल Notification पाना चाहते हैं, Application Form डाउनलोड करना चाहते हैं या फिर हमारा Telegram Group को ज्वाइन करना चाहते हैं, तो इन सभी के लिंक आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगे। वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से आके सब चेकआउट कर सकते हैं इस भर्ती के बारे में। और दोस्तों ये जो होमगार्ड डिपार्टमेंट की ओर से नई भर्ती आ रही है, अगर आपने जे वाली वीडियो नहीं देखी हुई तो आप जे वाली वीडियो भी देख सकते हैं। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी के बारे में अगर हम बात करें जो इस भर्ती के लिए एडवर्टाइजमेंट की गई है वो की गई है टोटल अट्ठाईस हज़ार से ज़्यादा वैकेंसी। इसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपके पास कम से कम दसवीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए। तो अगर आपके पास दसवीं पास की मार्कशीट है तो आप इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल कैंडिडेट्स भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे, चाहे आप भारत के किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं, आप इसमें अपना Application Form फिल कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप वो वाली वीडियो भी देख सकते हैं, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।